नमस्कार दोस्तों, Betal Pachisi की श्रृंखला में तीसरी कहानी सबसे ज्यादा पुण्य किसका में आप सभी का स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने जाना कि जैसे ही राजा विक्रम बेताल के सवाल का जवाब देते हैं, अपनी शर्त के अनुसार बेताल उड़कर फिर से पेड़ पर उल्टा लटक जाता है। राजा विक्रम फिर से लौटते हैं और बेताल को लेकर अपने साथ चल पड़ते हैं और बेताल ने एक और कहानी राजा विक्रमादित्य को सुनानी आरंभ कर दी। वर्धमान नाम का एक नगर था जहाँ का राजा रूपसेन था। रूपसेन बहुत ही दयालु और न्यायप्रिय राजा था। एक बार रूपसेन के यहाँ एक वीरवर नाम का राजपूत नौकरी करने के लिए आया। रूपसेन ने वीरवर से पूछा कि तुम खर्च के लिए क्या लोगे? तो उसने उत्तर दिया कि मुझे हजार तोला सोना चाहिए। दरबार में बैठे सभी लोगों को सुनकर आश्चर्य हुआ। रूपसेन ने वीरवर से पूछा, तुम कितने लोग हो? वीरवर बोला, मैं, मेरी पत्नी, मेरा बेटा और बेटी। राजा को यह सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ, आखिर चार लोग इतने धन का क्या करेंगे? तब रूपसेन ने सोचा कि कोई न कोई कारण तो अवश्य है। फिर उसने वीरवर की बात मान ली। उसी दिन से वीरवर भंडारी के पास जाकर एक हजार तोला लेकर अपने घर आ जाता है। एक हजार तोला सोने में से वीरवर आधा सोना ब्राह्मणों में बांटता है और बचे हुए आधे सोने के दो बराबर हिस्से कर मेहमानों, वैरागियों और सन्यासियों में बांट देता है। वह दूसरों से भोजन बनवाकर पहले गरीबों को देता और फिर जो बचता उसे अपनी स्त्री, अपने बच्चों को खिलाता और स्वयं खाता। उसका कार्य था कि शाम होते ही ढाल तलवार लेकर राजा के पलंग के पास चौकीदारी करनी थी। कभी भी राजा को किसी भी वस्तु की जरूरत होती तो वह हाजिर रहता था। एक बार आधी रात के समय राजा को किसी के रोने की आवाज़ आने लगी। वह आवाज़ मरघट की तरफ से आ रही थी। राजा ने वीरवर को आवाज़ लगाई तो वह राजा के समक्ष उपस्थित हो गया। राजा रूपसेन ने वीरवर को कहा, मुझे मरघट की ओर से किसी के रोने की आवाज़ आ रही है। जाओ और पता लगाओ कि इतनी रात गए कौन रो रहा है और क्यों रो रहा है। राजा का आदेश सुनकर वीरवर तत्काल मरघट की तरफ चल देता है। मरघट पर जाकर उसने देखा, सिर से पांव तक गहने पहने एक स्त्री नृत्य कर रही है। कभी कूद रही है, कभी सिर पीट पीट कर रो रही है, लेकिन उसकी आंखों में एक भी आंसू की बूंद नहीं है।
वीरवर ने पूछा, तुम कौन हो और क्यों रो रही हो? उसने कहा, मैं rajlakshmi हूँ। मैं इसलिए रो रही हूँ क्योंकि raja रूपसेन के घर में खोटे काम होने लग गए हैं और अब वह जल्दी ही दरिद्रता का डेरा वहाँ पड़ने वाला है। मैं वहाँ से चली जाऊँगी और राजा दुखी होकर एक माह में मर जाएगा। यह सुनकर वीरवर ने पूछा, इस दुविधा से बचने का कोई उपाय है क्या? स्त्री बोली, हाँ, यहाँ से पूर्व दिशा में एक देवी का मंदिर है। यदि तुम वहाँ जाकर अपने बेटे का शीश चढ़ा दो तो राजा पर आने वाली सारी विपदा चली जाएंगी और राजा रूपसेन सौ सालों तक बेखटके राज करेगा। वीरवर स्त्री की बात सुनकर घर आता है और अपनी पत्नी को जगाकर सारा हाल बताता है। तभी पत्नी ने बेटे को जगाया। बेटी भी जगी हुई थी। जब बालक ने पिता वीरवर की बात सुनी तो वह खुश होकर बोला, पिताजी, आप मेरा शीश काटकर देवी के मंदिर चढ़ा दें। इससे एक तो आपकी आज्ञा पूरी होगी, दूसरा स्वामी का कार्य और तीसरा मैं देवी के चरणों में रहूँगा। इससे बढ़कर बात और क्या होगी? आप शीघ्रता करें। वीरवर अपनी पत्नी को कहता है, अब तुम बताओ क्या करना है? पत्नी ने कहा, पत्नी का धर्म पति की सेवा करने में है। इसके बाद चारों देवी के मंदिर जाते हैं, जहां वीरवर हाथ जोड़कर कहता है, हे देवी, मैं अपने पुत्र की बलि दे रहा हूँ। आप मेरे राजा रूपसेन की उम्र सौ बरस करें और उनके राज्य पर आने वाली हर विपदा को दूर करें। इतना कहकर वीरवर ने जोर से तलवार चलाई, जिससे पुत्र का शीश कटकर अलग हो गया। जिसके बाद वीरवर की पुत्री ने अपने भाई की मृत्यु देखी तो खुद भी तलवार से अपना शीश काटकर वह भी खत्म हो गई। बेटा बेटी के मर जाने के बाद वीरवर की पत्नी भी बहुत दुखी हो गई और उन्होंने भी अपनी गर्दन काट ली। इसके पश्चात वीरवर ने सोचा, जब मेरा पूरा परिवार ही खत्म हो गया है तो मैं जीवित रहकर क्या करूँगा, और उसने भी अपना सिर काट लिया। जब राजा को यह पता चला तो राजा रूपसेन बहुत दुखी हुआ। राजा ने सोचा, अकेले राजा के प्राणों की रक्षा करने के लिए चार प्राणियों ने अपनी जान दे दी। राजा स्वयं को धिक्कारने लगा और राजा ने भी तलवार उठाकर जैसे ही अपनी गर्दन काटने लगा, तभी देवी प्रकट होकर बोली, ठहरो राजन, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। जो तुम वर मांगोगे वह मैं तुम्हें दूंगी। यदि राजा बोले, देवी, यदि आप इतनी प्रसन्न हो तो उन चारों प्राणियों को जीवित कर दो।
देवी ने अमृत छिड़का और चारों प्राणी फिर से जीवित हो गए। इतना कहकर बेताल राजा विक्रम से पूछता है, बताओ राजन, सबसे ज्यादा पुण्य किसको मिला? राजा विक्रम बोले, राजा को सबसे ज्यादा पुण्य मिलेगा। बेताल ने पूछा, क्यों? राजा विक्रम बोले, राजा को सबसे ज्यादा पुण्य इसलिए क्योंकि स्वामी के लिए नौकर का प्राण देना धर्म है, लेकिन नौकर के लिए राजा राजपाट छोड़ दे और अपनी जान देने को तैयार हो जाए तो यह बहुत बड़ी बात है। इतना सुनकर बेताल गायब हो गया और वापस पीपल के पेड़ पर जाकर लटक गया। राजा विक्रम फिर से दौड़ कर जाते हैं और बेताल को पकड़कर अपने कंधों पर लाद कर चल देते हैं। तो यह थी आज की कहानी। दोस्तों, कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।